Hello everyone, welcome to my channel. देखिए आज मैं आपके लिए जो तोरण लेके आई हूँ ना, एकदम अलग तरीके से है। देखिए इन वाले आ, ये जो कॉटन के है ना धागे बोलेंगे या ऊन बोलेंगे, वैसे तो इंग्लिश में इसे ना कॉटन yarn बोलते हैं, ये मैं उनसे लेके आई हूँ। और क्योंकि है ना गर्मियों में ना कोई कोई wool से काम करना पसंद नहीं करता है, तो आप इनसे कर सकते हैं। और ये मुझे ना अपनी लोकल market में ही मिल गई हैं। मैंने कॉटन yarn करके मैंने कहा भैया मुझे चाहिए जो कॉटन की ऊन आती है ना वो वाली, तो उन्होंने मुझे ये दे दी। और ये मुझे गोला भी है ना नाइन्टी रुपीज़ का एक पड़ा है। तो मैंने ये काफ़ी सारे color ले लिए क्योंकि मुझे बहुत ही अच्छी लगी थी ये। आप भी अपनी है ना किसी लोकल market में जाके है ना पूछेंगे ना तो ये आराम से मिल जाती है। पहले ये नहीं मिलती थी लेकिन अब ये काफ़ी आराम से मिल जाती है। मैं आपका इसका ब्रांड भी दिखा देती हूँ। देखिए ये है हैप्पी, ये गीता हैप्पी है ना, ये वाला ब्रांड है। और आप इसे देख सकते हैं। आप इसे जाके ना इस तरह से भी दिखाएंगे तो शायद है ना वो आ, आपको दे देंगे। तो इसमें मैं आपको दिखा देती हूँ कि है ना ये किस तरह का है और इसमें क्या-क्या लिखा हुआ है। अगर आपको दिखाई दे रहा है तो ठीक से आ, ये। और इसमें मैं आपको ये भी बता दूँ कि जो हमारे वो लोग भैया थे वो बोल रहे थे कि अब कोई मंगाता है तो हम मंगा के देते हैं। तो ये हंड्रेड परसेंट है ना कॉटन वाली है। ये देखिए हंड्रेड परसेंट जो लाइल वाला कॉटन होता है ना वो है ये। तो आप इसे ना ले सकते हैं। चलिए मैं आपको पहले बता दूं, इनसे ही मैंने ना एक तोरण बनाई है जो बहुत सुंदर है और पता है बहुत जल्दी बन गई है। और ये मेरा जो क्रोशिया है two point seven five M M का है। फिर मैं लास्ट में भूल जाती हूँ तो आप पूछते हैं। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। पहले हम है ना इसमें ये रेड वाली यूज़ करेंगे, जो ये हमारी कॉटन यानी मैं इसे wool ही बोलूँगी क्योंकि मेरे है ना बोलने के तरीके पे ही ऊन आता है तो मैं ऊन बोलती हूँ। तो ये कॉटन ऊन जो है इसे करेंगे। उसके लिए हम है ना ये पाँच से छः चैन ले लेंगे, ये देखिए इस तरह से, और ये लास्ट वाले में डाल के हम इसे जॉइंट कर लेंगे इस तरह से। और यहाँ पे एक दो तीन, तीन एक मिनट दो ही लेंगे, ये एक मैं निकाल देती हूँ, दो आ, ये चैन लेके, और अब इसमें ना हम हाफ डबल क्रोशिया बनाते जाएंगे। तो इसमें हमें ना फोर्टीन हाफ डबल क्रोशिया बना लेंगे। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं और ये वाला है ना तोरण आपको पसंद आ रहा है, और भी बहुत सारी तोरण आप मेरा चैनल चेक करके देख सकते हैं, बहुत सारी बहुत सुंदर सुंदर हैं जो बहुत को पसंद आती हैं। अगर आपको ये पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन प्रेस कर देना जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो देखिए ये फोर्टीन बनाने के बाद जो हमने शुरू में लिया था ना दो चैन, उसमें डाल के इसे जॉइंट कर देंगे सिंपल क्रोशिया से। फिर एक दो तीन, तीन चैन ली और यहीं पे डाल के देखिए इस तरह से यहीं पे डाला, फिर ये फंदा क्रोशिया के ऊपर फिर से डाला, फिर क्रोशिया के ऊपर तीन बार हो गया, ये चार बार। और अब इन सबको एक साथ इस तरह से निकाल लेंगे और एक चैन ले लेंगे।
फिर ये आगे वाली चैन छोड़ेंगे और उससे आगे वाली चैन में देखिए ये एक चैन छोड़ देंगे और इससे आगे वाली में डाल के हम फिर से एक बार क्रोशिया के ऊपर ये दो, ये तीन और ये चार, और अब इन सबको एक साथ फंदों को निकाल देंगे और एक चैन ले लेंगे। तो इसी तरह से हमें ना पूरे में ही इसे बना लेंगे। देखिए पूरे में हमने ये पफ करके बना लिया है। अब हमने जहाँ शुरू में वो तीन चैन ली थी ना, वहाँ पे डाल के इसे जॉइंट कर देंगे। तो ये देखिए कुछ इस तरह की हमारी बन के पूरा तैयार हुआ है। हमने फोर्टीन है ना हाफ डबल क्रोशिया लिए थे, तो उसमें सेवन ये है ना पफ बन के तैयार हुए हैं। अब हम इसे देखिए इस तरह से लेके ना ये इसके बीच में यहाँ पे डालेंगे और ये पफ के ऊपर वाले ना वहाँ पे डाल के एक सिंपल इसे निकाल लेंगे। और फिर जो हमारी आगे वाली एक चेन है उसमें डाल के एक सिंपल क्रोशिया बनाएंगे, फिर उसी में डालेंगे एक डबल क्रोशिया बनाएंगे इस तरह से, फिर उसी में डालेंगे फिर से एक डबल क्रोशिया बनाएंगे। ये देखिए इस तरह से। और अब उससे आगे वाले में हमने ये ट्रिपल क्रोशिया बनाया, दो डबल क्रोशिया हो गए और एक ट्रिपल क्रोशिया। तो देखिए इस तरह से, एक मिनट अभी दिखाते हूँ, एक दो, दो बार फंदे को क्रोशिया के ऊपर लिया, डाला और ये दो दो करके ये तीन बार में निकाल दिया, तो ये ट्रिपल क्रोशिया हो गया। अब इसके बाद एक दो तीन, तीन चैन लेंगे और ये लास्ट वाली चैन में ही इस तरह से डाल के इसे ज्वाइंट कर लेंगे। ये छोटा सा कंगूरा बन गया। और फिर इसी में डाल के दो और डबल क्रोशिया हम यहीं पे बना लेंगे। ये देखिए इस तरह से। तो ये हमारी एक पत्ती सी बन जाएगी। फिर ये पफ के ऊपर डाल के हम सिंपल क्रोशिया से इसे ज्वाइंट कर लेंगे। ये देखिए इस तरह से ये पत्ती बन गई। ये देखिए आपको शायद दिखाई दे रही होगी अच्छे से। उसके बाद में हम आगे वाले पे जाएंगे, यहाँ पे डाल के एक सिंपल क्रोशिया बनाएंगे आगे वाली चैन में, फिर दो डबल क्रोशिया बनाएंगे। ये देखिए इस तरह से एक डबल क्रोशिया, एक और दो बनाएंगे। जैसे हमने ये बनाया था ना सेम वैसे ही इसमें भी सारे में एक सी ही पत्तियां हम देखिए मैंने बना ली हैं। सेम तरीके से बनानी है जैसी हमने फर्स्ट पत्ती बताई थी, ऐसी ही हमने और भी बना ली हैं। फिर हमने ना यहाँ पे जहाँ से हमने शुरू किया था ना ये पफ के ऊपर, यहीं पे डाल के इसे जॉइंट कर लेंगे और जॉइंट करके ये हमारा फूल बन के तैयार हो गया। अब यहीं पे इसे हम कट कर देंगे इस तरह से। तो ये कट करने के बाद हमें इसमें क्या करना है वो दिखाती हूँ। अब इसमें हम तोरण बनाने के लिए देखिए अब इसमें ग्रीन color का यूज़ करेंगे। तो ग्रीन color के लिए हम इसमें क्या करेंगे, देखिए यहाँ से पकड़ के कोई सी भी पत्ती, जो ये हमारी ये पत्ती बनाई थी ना, इनमें से हम किसी भी पत्ती के पीछे से लेंगे। देखिए पीछे से ये दिख रहा है, और इसके नीचे ये जो हाफ डबल क्रोशिया था ना, जो हमने एक छोड़ दिया था, ये देखिए बीच में इसे डाल के हम है ना यहाँ पे इसे जॉइंट कर लेंगे। एक से पहले इसमें नॉट लगाएंगे हम ग्रीन वाली जो ये हमारी कॉटन yarn है, इसमें इस तरह से हमने ना नॉट लगा ली। अब एक, दो, तीन, चार, पाँच, पाँच चैन ली और ये पाँच चैन हम यहीं पे इसे, ये देखिए एक, दो, ये तीन, ये तीन बार हमने फंदे है ना क्रोशे के ऊपर लिए और इसी वाली चैन में डाल के हम यहाँ पे ये दो दो करके तीन फन जो हमने लिए थे फंदे, ये दो दो करके चार बार में हम ये निकाल देंगे। तो ये हमारा है ना, इसे भी हम क्रोशिया ही बोलते हैं। तो ये हमने चार बार में निकाला है। उसके बाद में हम यहाँ पे एक चैन लेंगे, सॉरी एक मिनट, चैन नहीं, हम इसी तरह से फंदे को इस तरह से खींच लेंगे, इसके बीच में डालेंगे, फिर फंदा क्रोशे के ऊपर, फिर से बीच में डालेंगे, फिर फंदा क्रोशे के ऊपर। तो ऐसे ही करते हुए हम दस बार फंदे है ना क्रोशे के ऊपर ले लेंगे। ये फंदे हैं ना दस बार हम है ना क्रोशे के ऊपर ये फंदे को ले लेंगे। देखिए ये इस तरह से ये डाला, फिर ये फंदा क्रोशे के ऊपर फिर से डाला, फिर क्रोशे के ऊपर। तो इसी तरह से हम दस बार कर लेंगे। ये देखिए दस बार करने के बाद हमें क्या करना है, इसमें इसके बैकग्राउंड में ना ये color अच्छे से दिखाई नहीं दे रहा था, तो मैंने इसका है ना ये ब्लैक कर लिया था। तो ये ग्रीन को हम आधे फंदे इसमें से इस तरह से निकाल देंगे। ये देखिए आधे फंदे निकाल दिए, फिर ये ले लिया, फिर आधे फंदे निकाल दिए। तो ये आधे आधे फंदे करके हम दो बार में इसे निकालेंगे। फिर एक चैन लेंगे और ये वाला फंदा हम यहीं पे छोड़ देंगे। ये देखिए इस तरह से। और इसी तरह से है ना, देखिए अब हम इसमें है ना yellow color की ऊन जो कॉटन yarn जोड़ेंगे। देखिए इस तरह से इसके बीच में जो हमने ये दो पफ बनाए हैं ना, इनके बीच में ये देखिए इस तरह से पहले हम इसी तरह है ना नीचे वाले और ये वाला जो हमारा फंदा है इसके बीच में ही हम ले लेंगे इस तरह से। पहले हम इसमें ना एक नोट लगाएंगे और नोट लगा के ये इसके अंदर इसमें डाल के हम इस तरह से डालेंगे और इसे यहीं पे जॉइंट कर देंगे हम। तो ये जॉइंट हो गया। उसके बाद में एक, दो, तीन, चार, तो ये हम चैन लेके अब हम इसमें ना एक देखिए दो बार फंदे क्रोशे के ऊपर लिए और इसी में डाल के एक ट्रिपल क्रोशिया बनाया। देखिए एक, दो, ये तीन, दो दो फंदे हम तीन बार में जो निकालते हैं ना वो ट्रिपल क्रोशिया होता है। फिर हमने इसमें लिया, इसी तरह से हम इसमें ना पांच ट्रिपल क्रोशिया बना लेंगे। इस तरह से ना इसमें हम पांच डबल सॉरी ट्रिपल क्रोशिया बना लेंगे।
तो ये बनाने के बाद अब हम इसे है ना इस तरह से पलटेंगे। देखिए, ये सीधा सीधा हमारा आ रहा था, अभी हम इसे इस तरह से पलट लेंगे। देखिए, एक जो हमने चैन ली थी वो और पाँच ट्रिपल क्रोशिया, तो टोटल छः हो गए। अब हम देखिए इसके आगे वाली इसमें में डालेंगे, सिंपल ही निकाल देंगे, फिर इसके इसमें डालेंगे, फिर सिंपल ही निकाल देंगे। हम इसे इसके ना बीच में लेके जाएंगे। तीन ट्रिपल क्रोशिया हम इधर छोड़ेंगे और तीन इधर। यहाँ पे डाल के पहले एक सिंपल क्रोशिया बनाएंगे, फिर एक दो तीन चार, चार चैन लेंगे और एक ट्रिपल क्रोशिया बनाएंगे, ये दूसरा बनाएंगे। और टोटल हम इसमें जो बनाएंगे ना वो दस ट्रिपल क्रोशिया बनाएंगे। नीचे हमने छः बनाई हैं, छः के ऊपर हम है ना ये इसमें दस ट्रिपल क्रोशिया बना लेंगे। तो ये दस पूरे करके फिर मैं दिखाती हूँ आपको। तो ये देखिए, ये हमारे दस ट्रिपल क्रोशिया हो गए इधर साइड। अब हम इसे दूसरी साइड से पलट लेंगे। देखिए, ये हमारा ना एक ही साइड आ गया ना। अब हम इसमें इस तरह से पकड़ के सिंपल क्रोशिया बनाएंगे, इसके भी हम बीच में लेके जाएंगे। तो पांच ट्रिपल क्रोशिया हम इधर छोड़ देंगे और पांच इधर। जो हम शुरू में चैन लेते हैं ना वो भी हम ट्रिपल क्रोशिया में गिनते हैं। तो नौ हम ट्रिपल क्रोशिया बनाते हैं और एक चैन, तो टोटल दस हो गए। फिर हम ये सिंपल क्रोशिया बनाते हुए हम इसके बीच में लेके जा रहे हैं। ये देखिए, यहाँ पे हम एक दो तीन चार पाँच, पाँच हो गए। अब हम इसके बीच में यहाँ पे आ गए हैं। तो यहाँ पे फिर से हम एक सिंपल क्रोशिया बनाएंगे और फिर हम यहाँ पे चार चैन लेंगे। और जैसे हमने ना पहले ट्रिपल क्रोशिया बनाई है ना वैसे ही बनाएंगे। और इस बार हमें ना बारह ट्रिपल क्रोशिया बनाएंगे, मतलब ग्यारह ट्रिपल क्रोशिया बनाएंगे और एक चैन, तो टोटल बारह हो गए। तो हम इसमें बारह बना के फिर दिखाती हूँ आपको। तो ये हमारे बारह ट्रिपल क्रोशिया बन गए हैं। अब इसके ऊपर हमें क्या करना है, ये ग्रीन वाला जो हमारा है ना, या तो हम इसे कट कर देंगे, नहीं तो हम क्या करेंगे, देखिए इस तरह से पकड़ के इसे ऊपर की साइड में ला के ही, यहाँ पे मैंने ना पहले ना द ये ग्यारह बनाए थे, तो अब ये बारह हो गई हैं टोटल है ना। तो ये क्या होगा कि ये ऊपर की साइड है ना धागा जाता जाएगा, क्योंकि हमें ग्रीन वाले से फिर ऊपर बनाना होता है। तो ये हमारा यहाँ तक हो गया। अब हमें इसमें क्या करना है, फिर से इसे पलट लेंगे। देखिए ये हमारा फूल इधर साइड है ना, तो अब हम देखिए ये यहाँ पे इस साइड आ गए हैं। अब जो हम इसके ऊपर बनाएंगे ना वो हम देखिए इस तरह से पलटेंगे और ये पीछे की साइड में बनेगा। देखिए फिर हमने एक सिंपल क्रोशिया बनाया, देखिए बीच में ले आए इसे, और सॉरी एक सेकेंड रुकिए, ये देखिए यहीं पे डाल के हम पहले चार चैन बनाएंगे और ये फर्स्ट वाले में ही डाल के एक ट्रिपल क्रोशिया बना लेंगे। देखिए इस तरह से।
फिर एक चैन लेंगे, फिर उसके आगे वाले में डालेंगे, यहाँ पे एक ट्रिपल क्रोशिया बनाएंगे, यानी कि बारह ट्रिपल क्रोशिया के ऊपर हम बारह ही ट्रिपल क्रोशिया बनाएंगे और इसके बीच में एक एक चैन लेते जाएंगे। तो इसी तरह से हम है ना ये पूरा कंप्लीट करेंगे। तो पहले ये ना इसी तरह से बनाते हुए यहाँ तक बना लेते हैं। ये देखिए ये फूल था, फूल के ऊपर हमने ये ग्रीन बनाया, ग्रीन के ऊपर ये देखिए yellow से हमने बना रहे हैं। अब हम यहाँ पे आ गए, अब हम इसके ऊपर है ना डिज़ाइन बनाएंगे। तो ये डिज़ाइन बनाने के लिए हमें क्या करना होता है, ये देखिए इस तरह से है ना हम चैन लेंगे, एक दो तीन, तीन चैन ली और ये फर्स्ट वाले में ही डाल के हम ये देखिए यहाँ पे एक सिंपल क्रोशिया बना लेंगे। इस तरह से ये सिंपल क्रोशिया बन गया। फिर से तीन चैन लेंगे, एक दो तीन, और ये जो हमने सिंपल क्रोशिया बनाया था उसी में डाल के एक सिंपल क्रोशिया बना लेंगे और आगे वाले में डाल के एक सिंपल क्रोशिया बना देंगे। तो ये हम छोटा-छोटा सा है ना कंगूरे बनाते जाएंगे। देखिए सिंपल क्रोशिया के बाद फिर से तीन चैन ली, फिर पीछे वाले सिंपल क्रोशिया में डाल के एक सिंपल क्रोशिया बनाया और फिर आगे वाले चैन में डाल के हमने सिंपल क्रोशिया से इसे जॉइंट कर दिया इस तरह से। तो ये कंगूरा हमें ना सारे ये जो बारह ट्रिपल क्रोशिया है ना इन सब में बना लेंगे। तो पूरा बना के दिखाती हूँ। ये देखिए ये हमारा फूल था, फूल के ऊपर हमने ये ग्रीन बनाया और yellow वाला इस तरह से बनाया। तो ये देखिए बन गया। उसके बाद हमें क्या करना है, इसे यहीं पे हम उनको कट कर देंगे। तो देखिए एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह और ये लास्ट वाला यहाँ पे बारह। तो ये हम छः इधर से छोड़ेंगे, छः इधर से छोड़ेंगे और इसके बीच में डाल के हम ये ग्रीन वाले कॉटन yarn को ले लेंगे। ये देखिए इस तरह से ये वाली है ना हम इस तरह से है ना इसमें ले लेंगे यहीं पे। तो ये देखिए इस तरह से करने के बाद है ना हम अब इसमें ये लास्ट में एक रह गया था तो मैंने बाद में बनाया है। ये यहाँ पे ना पहले ग्रीन वाले ये कॉटन yarn को हम जोड़ लेंगे इस तरह से। ये जुड़ गया इसे। हाँ अब हम यहाँ पे ना देखिए इस तरह से है ना ये डालेंगे और यहाँ पे जो हमने ये डालिया था ना देखिए इस तरह, एक सेकंड रुकिए आप, एक दो तीन, तीन चैन ली और यहीं पे डाल के इसे सिंपल क्रोशिया से जॉइंट कर दिया। यहीं पे जहाँ पे हमने ये लिया था ना वहीं पे डाल के।
ये देखिए इस तरह से है ना इसे हम यहीं पे जॉइंट कर देंगे। जॉइंट करने के बाद इसे पलटेंगे और यहाँ पे हम इस तरह से फंदे को खींचेंगे। खींचने के बाद ये देखिए उसी में डाल के फिर से फंदा क्रोशे के ऊपर, और ये हम दस बार ले लेंगे फंदा। ये ना दस बार इसी में डालेंगे, फिर से फंदा क्रोशे के ऊपर, फिर डालेंगे, फिर फंदा क्रोशे के ऊपर। तो ऐसे करते करते हमें ना दस बार फंदे क्रोशे के ऊपर ले लेंगे। अब इन्हें ना दो भागों में बांट लेंगे। देखिए इस तरह से ये आधे फंदे निकाल लिए, ये सिंपल क्रोशिया बनाया, फिर चैन ली और फिर आधे निकाल दिए। तो ये इस तरह से हम कर लेंगे। देखिए ये हमारा ये बन गया। अब जैसे हमने yellow वाला बनाया है ना ये, ये देखिए जैसे हमने ना ये सेम ऐसा बन गया जैसे हमने नीचे ग्रीन बनाया था और जैसे हमने yellow बनाया है, इसके ऊपर ये वाला हम सेम हम दूसरे color को जोड़ लेंगे। अब सेम तरीके से वो ही जैसे हमने पहले जोड़ा था ना ये yellow वाला, सेम वैसे ही करना है। इसमें छः ट्रिपल क्रोशिया बनाने हैं, उसके ऊपर दस ट्रिपल क्रोशिया बनाने हैं और उसके ऊपर बारह ट्रिपल क्रोशिया बनाने हैं। देखिए इस तरह से पकड़ के यहाँ पे नोट लगाएंगे इस pink वाली yarn से। ये देखिए इस तरह से, और इसे इसमें ही हम जॉइंट कर देंगे। फिर एक दो तीन चार, चार चैन ली और इसमें यहीं पे डाल के हम एक ये जो चैन हो गई ये गिन लेंगे और पांच ट्रिपल क्रोशिया बना लेंगे, जैसे हमने yellow वाले में बनाया था सेम वैसे ही। ये देखिए इस तरह से, ये देखिए, ये देखिए इस तरह से है ना हम ट्रिपल क्रोशिया बनाते जाएंगे। और जैसे हमने yellow बनाया है ना वैसे ही इसके ऊपर हम है ना वैसे ही करेंगे सेम तरीके से। इसमें आगे भी जितनी बड़ी हमें बनानी है ना एक साइड की, वो हम ऐसे ही बना लेंगे। अभी आप देखेंगे ना जब मैं आपको दिखाऊंगी तो आपको समझ आएगा। देखिए ये पहले फूल बनाया, फूल बनाने के बाद हमने ये yellow से और ग्रीन से ये बनाया, पहले ग्रीन से फिर yellow से, फिर उसके बाद में हमने ऊपर ग्रीन वाली ये yarn को ले गए। अब फिर pink से बना रहे हैं। इसमें आप चाहे जितने भी color चाहें उतने लगा सकते हैं। और हाँ ये भी बता दूं मैं आपको कि अगर आप चाहें तो है ना ऊन से भी ये बना सकते हैं। अगर आपके पास ये धागे नहीं हैं तो आप ऊन से बना लीजिए, ऊन से भी ये बहुत अच्छी लगती है।
तो ये पूरा बना के फिर दिखाती हूँ आपको। ये देखिए, मैंने yellow से बनाया, फिर pink से बनाया, फिर पर्पल से। देखिए, आप देखिए, थोड़ा सा देख लीजिए आप पास से तो आपको समझ आएगा। ये pink से मेरे पास कई सारे color थे तो मैंने कई सारे color से बनाया है। आपके पास एक color है तो आप सेम तरीके से एक color से या दो color से जिससे भी आप बनाना चाहें बना सकती हैं। और ऐसे ही सेम तरीके से मैंने दूसरी साइड भी बना लिया है। ये फूल मैंने बीच में रखा है और दोनों साइड में हमने ये तोरण बना ली है। मुझे इतनी ही लंबी चाहिए थी, इतनी ही आ, आ, मेरे लिए अच्छी थी, तो मैंने ये इतनी बड़ी करके बनाई है। आप जितना चाहें उतने ऊन लगाइए या फिर एक color से बनाइए, आपकी मर्जी है। तो इसी तरह से पूरा बना लीजिए। और मैं इसका है ना सेकंड पार्ट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स पिन कमेंट दोनों में दे दूँगी। आप वहाँ जाके है ना इसका आगे का भाग, क्योंकि ये काफ़ी लंबी हो रही थी तो मैं सेकंड पार्ट में आपको बताऊँगी। सेकंड पार्ट में मैं आपको इसके नीचे हमें किस तरह से बनाना है और क्या करना है वो मैं आपको दिखाऊंगी, जो बहुत ही आसानी से आप है ना बना लोगे। जैसे ये है ना कितनी जल्दी और आसानी से बन गई ना। और आप चाहें तो इसमें मैं आपको मोती दिखा रही हूँ, ये मोती इस तरह से लगा लें, क्योंकि ये मोती लग के भी उतनी ही अच्छी लग रही थी। बिना मोती के चाहे तो बिना मोती के लगा लीजिए। ये देखिए मैं आपको रख के दिखा रही हूँ आपको कि अगर आप मोती लगाना चाहें, आपके पास मोती है तो आप इस तरह से इसमें लगा लें। तो ये पूरी बना के फिर मैं आपको एक बार ना इसी तरह से आप इसे कंप्लीट कर फिर सेकंड पार्ट आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स पिन कमेंट में से देख लीजिए, आप वहाँ से जाके देख सकते हैं। तो चलिए इसी तरह की और भी सुंदर सुंदर और अच्छी वीडियोस देखने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके रखें। Bye everyone and thanks for watching. Enjoy this video.